शादी के बहाने Delhi से बुलाकर दोस्त का अपहरण, वसूली 55,000 फिरौती। ट्रेन से उतरते ही स्टेशन से किया अगवा, आरोपी सलाखों के पीछे।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the khabardar news. तो चलिए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
पहले इंस्टाग्राम पर दोस्ती की और फिर अपनी शादी के बहाने Delhi से सतना बुलाकर दोस्त ने ही दोस्त का अपहरण कर लिया। ट्रेन से उतरते ही अगवा कर लिए गए दोस्त की सकुशल रिहाई के लिए उसके पिता से फिरौती भी वसूली, लेकिन लालच ने मामला पुलिस तक पहुंचा दिया और फिर शादी के फेरे लेने के लिए मंडप में पहुंचने के बजाय अपहर्ता सलाखों के पीछे पहुंच गया। जानकारी के मुताबिक पन्ना जिले के सेमरिया थाना अंतर्गत मोहिंद्रा के ग्राम कुंवरपुर निवासी रोहित वर्मन पिता संतोष वर्मन 20 वर्षीय का रविवार को SatnaRailwayStation पर रीवा आनंद विहार ट्रेन से उतरते ही अपहरण कर लिया गया। उसे कुछ इस अंदाज में अगवा किया गया कि उसे पता ही नहीं चला कि उसके साथ आखिर हो क्या रहा है। बाद में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म इंस्टाग्राम पर उसका दोस्त बना अंकित द्विवेदी निवासी बिहरा सामने आया और अपने साथ बोलेरो में बैठकर इधर उधर घुमाने लगा। इस दौरान अंकित ने रोहित के पिता को फोन लगवाकर अलग अलग समय में 55,000 रुपए भी वसूल लिए। इस बीच उसका लालच बढ़ा और उसने और पैसों की डिमांड की तो रोहित की मां पुलिस के पास जा पहुंची और सोमवार को सिटी कोतवाली पुलिस ने अंकित को उसके एक अन्य साथी समेत SatnaRailwayStation के पास से पकड़ लिया। पुलिस उससे पूछताछ कर रही है। घटना के बारे में पुलिस सूत्रों ने बताया कि रोहित पिछले 3 महीने से Delhi में अपने पिता के साथ रहकर मजदूरी करता है। उसके एक दोस्त की शादी सतना शहर के महादेवा में रहने वाली एक लड़की से तय हुई थी, लेकिन उस लड़की का प्रेम प्रसंग बिहरा निवासी अंकित द्विवेदी के साथ चल रहा था। वह रोहित के दोस्त से शादी नहीं करना चाहती थी। वह जानती थी कि उसके होने वाले पति और रोहित के बीच गहरी दोस्ती है। उसने अपने प्रेमी अंकित को इसकी जानकारी दी और उसे रोहित से दोस्ती करने को कहा। अंकित ने रोहित के साथ इंस्टाग्राम के जरिए दोस्ती कर ली। अंकित ने रोहित को बताया कि 2 अक्टूबर को उसकी शादी है, जिसमें उसे जरूर आना है। दोस्त की शादी में शामिल होने के लिए रोहित 30 सितंबर को Delhi से रीवा आनंद विहार एक्सप्रेस पर सवार होकर सतना के लिए रवाना हो गया। रविवार को जब रोहित यहां पहुंचा तो स्टेशन पर उसे लेने अंकित ने एक लड़के को भेजा, जो रोहित को बाइक पर बैठाकर माधवगढ़ तरफ ले गया। वहीं कुछ अन्य लड़कों के साथ अंकित आया और रोहित को बोलेरो में बैठाकर इधर उधर घुमाने लगा। उसने रोहित के पिता को रोहित के ही फोन से कॉल कराई और मोबाइल पर पैसे मांगने शुरू कर दिए। उसने 10,000 से मांग शुरू की और सोमवार की दोपहर तक 55,000 रुपये वसूल लिए। इधर रोहित की मां भी उसके घर आने का इंतजार कर रही थी, लेकिन जब वह नहीं आया तो मां सिटी कोतवाली पहुंची। पुलिस ने रोहित का मोबाइल सर्विलांस में लगाया और लोकेशन ट्रेस कर SatnaRailwayStation परिसर में बने रेल कोच रेस्टोरेंट के पास से अंकित को पकड़ लिया।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।